हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल The Geeky Monk में। दोस्तों जैसे कि redmi note 7 के लॉन्च के साथ में ये चीज़ redmi ने कंफर्म कर दी थी कि भैया आपको redmi note 7 pro में मिलेगा सोनी का IMX 586 वाला सेंसर। तो दोस्तों अगर मैं इस पर्टिकुलर सेंसर को redmi note 7 के सेंसर से कंपेयर करके दिखाऊं और ये सारी चीज़ें अगर मैं बोलने लगा तो आप लोग मुझे बहुत ढेर सारी गालियां देने वाले हैं। लेकिन भैया गालियां देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने थंबनेल में बड़ा बड़ा लिखा था कि भैया परफॉर्मेंस कंपैरिजन है। परफॉर्मेंस कंपैरिजन का मतलब है कि हमें उसके प्रोसेसर को कंपेयर करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पे भैया redmi note 7 pro में आपको जो प्रोसेसर मिलने वाला है जो कि 90% कंफर्म हो चुका है कि snapdragon 675 मिलेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको कंपेयर करके दिखाऊंगा snapdragon 675 के GEEKBENCH AnTuTu score marks और उसके कुछ और भी चीज़ों को redmi note 7 के snapdragon 660 के साथ में, और ना ही सिर्फ snapdragon 660 के साथ में बल्कि snapdragon 710 यानी कि जो snapdragon 675 है उसको कंपेयर करके दिखाएंगे हम आपको snapdragon 660 और snapdragon 710 के साथ में। तो भाई चलिए फिर ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, करते हैं अपना वीडियो स्टार्ट। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ में बेल नोटिफिकेशन को दबा ले ताकि हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन टाइम पे मिलती रहे। ठीक है, तो दबा लीजिएगा। चलो now let's get started. सबसे पहले हम लोग जो है बात करेंगे भैया antutu bench marks की। तो भाई मैं यहाँ पे सबसे पहले snapdragon 660 का स्कोर बताना चाहूँगा। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता ही है कि redmi note 7 में लगा हुआ है snapdragon का 660। तो snapdragon का 660 जो फुल वर्जन है 2.2 गीगाहर्ट्ज़ वाला, वो स्कोर करता है 1,44,599। और वहीं अगर हम लोग बात कर लेते हैं snapdragon 710 की, ठीक है, जो कि इन दोनों ही प्रोसेसर से ज़्यादा बेहतर माना जाता रहा था, तो भाई वो एक्चुअल में स्कोर करता है 1,74,333। तो भैया snapdragon 710 तो बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका है snapdragon 660 से। लेकिन दोस्तों अब हम लोग आते हैं अपने वाले प्रोसेसर पे, यानी कि हम सबका प्रोसेसर snapdragon 675 जो कि आपको redmi note 7 में मिलेगा। दोस्तों बहुत ही शॉकिंग जो है तरीके से इसने जो है यहाँ snapdragon 710 को पछाड़ दिया है। और दोस्तों यहाँ पे ये स्कोर करके लेके जा रहा है 1,74,402। जी हाँ दोस्तों, ये उसका antutu benchmark का स्कोर है और ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग है और मैं तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ अब इस पर्टिकुलर फ़ोन के लॉन्च का। और साथ ही साथ में अब हम बात कर लेते हैं इसके GEEKBENCH marks की। तो दोस्तों यहाँ पे जो snapdragon का 660 है जो कि redmi note 7 में लगा हुआ है, वो सिंगल कोर स्कोर में सबसे पहले हम लोग बात करेंगे। तो भाई वो सिंगल कोर स्कोर में स्कोर करता है 1462। और अगर वही हम बात कर लेते हैं snapdragon 710 की, जो कि आपका Mi 8 SE जैसे स्मार्टफोन में लगा हुआ है, वो भैया स्कोर करता है 1827। जी हाँ दोस्तों, और भैया एक बार दोबारा से सिंगल कोर स्कोर में बहुत ही खतरनाक तरीके से इन दोनों ही प्रोसेसर को पछाड़ते हुए snapdragon का 675 जो कि आपको redmi note 7 pro में मिलेगा, वो स्कोर कर रहा है 2273। जी हाँ दोस्तों, इन दोनों को ही भैया इतने लंबे और इतने खतरनाक अंतर से ये पछाड़ रहा है सिंगल कोर स्कोर में। इसके पीछे कारण क्या है ना, वो मैं आपको मल्टी कोर स्कोर के कंपैरिजन के बाद बताऊंगा, क्योंकि भैया आखिरकार 675 कैसे snapdragon 710 को पछाड़ दे रहा है ये तो भाई जानना बनता ही है, क्यों। तो फिर चलिए अब हम चलते हैं मल्टी कोर स्कोर, GEEKBENCH के मल्टी कोर स्कोर में snapdragon 660 जो कि redmi note 7 में लगा हुआ है वो स्कोर कर रहा है 4556। और अगर वही हम लोग बात कर लेते हैं snapdragon 710 की जो कि Mi 8 SE जैसे स्मार्टफोन में लगा हुआ है, वो स्कोर करता है 5725। और दोस्तों एक बार दोबारा से snapdragon 675 भैया यहाँ पे बाजी मारता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ पे उसने स्कोर किया है मल्टी कोर स्कोर में GEEKBENCH के 5827। तो भाई यहाँ पे मल्टी कोर स्कोर में snapdragon 710 के साथ में ज़्यादा का अंतर नहीं, लेकिन फिर भी वो उसको पछाड़ दे रहा है। और भाई सिंगल कोर स्कोर में तो उसने एकदम उसकी नींद ही उड़ा दी। तो भाई इसके पीछे मेन कारण क्या है वो मैं आपको बताऊंगा, उससे पहले कुछ चीज़ें और हैं जो मैं आप लोगों को बता दूं कि भैया snapdragon 660 जो है ना वो आपका बना हुआ है 14 नैनोमीटर के फिनफेट आर्किटेक्चर पे, और वहीं snapdragon 710 बना हुआ है 10 नैनोमीटर के फिनफेट आर्किटेक्चर पे। और जब बात आती है snapdragon 675 की तो वो बना हुआ है 11 नैनोमीटर के फिनफेट आर्किटेक्चर पे। तो दोस्तों जो ये फिनफेट आर्किटेक्चर वाला हिसाब किताब है, मतलब कि जितना छोटा नंबर रहेगा ना उतना बेहतर रहेगा। तो हालांकि भैया snapdragon 675 11 पे है और जो आपका snapdragon 710 है वो है भैया 10 पे। तो मतलब कहने का ये है कि भैया हालांकि उसका आर्किटेक्चर ज़्यादा बेहतर है, लेकिन फिर भी ये कैसे उसको आउट परफॉर्म कर दे रहा है antutu bench marks में और GEEKBENCH marks में। दोस्तों इसके पीछे सिंपल सा कारण है भैया, उसके अंदर यूज़ हुआ है कॉर्टेक्स ए सेवन। जी हाँ भैया, snapdragon 675 में यूज़ हुआ है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स वाले कोर्स, जो कि बहुत बढ़िया परफॉर्म करते हैं। और वहीं अगर हम बात करें snapdragon 710 में तो उसके अंदर जो कोर यूज़ हुआ था वो हुआ है कॉर्टेक्स का ए सेवेंटी फाइव। तो भैया कॉर्टेक्स का ए सेवेंटी सिक्स कितना ज़्यादा बेहतर है तो वो तो आप इस परफॉर्मेंस स्कोर से ही, ये जो है ना परफॉर्मेंस स्कोर से ही आप देख सकते हैं। तो भाई यही चीज़ है और इसी का मेन रीज़न है जिसकी जो है वजह से 675 इन दोनों ही प्रोसेसर को परफॉर्मेंस में पछाड़ दे रहा है। लेकिन दोस्तों एक बात मैं यहाँ पे बता दूं, snapdragon 710 काफ़ी अदर चीज़ों में इससे पर्टिकुलर बेहतर है, लेकिन जहां पे परफॉर्मेंस की बात आएगी तो भैया कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स आपको ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देगा। और भैया सिंगल कोर स्कोर में तो आपने देख ही लिया है कि कैसे 675 ने आउट परफॉर्म कर दिया है बाकी दोनों प्रोसेसर्स को। तो भाई ये थी छोटी सी कहानी मेरी जो है ज़बानी। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दें, और अगर बहुत ज़्यादा पसंद आई हो तो शेयर भी कर दीजिएगा, और अगर उससे भी ज़्यादा पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा लीजिएगा, ताकि हमारी वीडियोस की दोबारा नोटिफिकेशंस मिलते रहे ना आपको, ठीक है। तो दोस्तों that was all from the Geeky Monk, thank you.